Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update.
Dear students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस प्यारे YouTube channel पर। मैं आपका सर मिस्टर डी कुमार। इस वीडियो में LNMU Degree Part 3 के सभी छात्रों के लिए 1 अक्टूबर 2020 को साइंस एवं कॉमर्स के जिन जिन छात्रों का जीईएस पेपर का एग्जाम हुआ है, तो जीईएस से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसका उत्तर मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ, जीईएस से टोटल आपके 100 क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें 50 आपका जो जनरल स्टडीज़ होता है, सामान्य अध्ययन जिसे आप जीके कहते हैं, उससे आया है, और जो आपका दूसरा सेक्शन है जो आपका जनरल साइंस से है, उससे 50 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको जो सामान्य अध्ययन अर्थात जीके से जो भी प्रश्न है उसका उत्तर बताने जा रहा हूँ। बाकी जो जनरल साइंस का वीडियो आएगा, तो जिस चैनल पे वो वीडियो आएगा उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को खोलकर जो चैनल का लिंक है उस पर क्लिक करके उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि दूसरा वीडियो जो आपका नेक्स्ट 50 क्वेश्चंस के उत्तर के साथ आएगा वो आपको उसी चैनल पे मिलेगा। और मैं आपको ये भी विश्वास दिला दूं, मैं जो भी प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो में बताऊंगा वो 100% करेक्ट आंसर के साथ बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके रखिएगा, ताकि आपके यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हर एक प्रकार की इन्फॉर्मेशन आपको अप टू डेट मिलती रहेगी। तो चलिए बिना समय वेस्ट किए सबसे पहले आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, इसमें टोटल आपका 100 मार्क्स का जो है क्वेश्चन पूछा गया, 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें आपको मिनिमम 33 नंबर लाना होगा पास होने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सेक्शन ए से जो प्रश्न है। सेक्शन ए से 50 प्रश्न है, जिसमें सबसे पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, भगवान भगवत गीता जो है ये किसके द्वारा रचित है? तो महर्षि वेद जो व्यास जी हैं, वेद व्यास जी, तो उनके द्वारा जो है भगवत गीता वो लिखा गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन है, मैं केवल हिंदी में पढ़ रहा हूँ चूँकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स हिंदी से ही बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं कि अमेरिका किस प्रकार की अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? तो क्या अमेरिका जो है सोशलिस्ट एवं पूंजीवादी दोनों है, तो सोशलिस्ट एवं पूंजीवादी को ही मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मिक्स्ड अर्थात मिश्रित अर्थव्यवस्था। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारत भी एक जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तीसरा प्रश्न है, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया? तो ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण जो है ये शेरशाह सूरी ने करवाया। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह सिखों के 10वें गुरु थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, 10वें गुरु थे। फिर है first atom bomb was dropped on, तो ये जो है पहला एटम बम जो है ये हिरोशिमा पे गिराया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छठा प्रश्न है, पंचतंत्र के रचनाकार कौन है? तो पंचतंत्र के रचनाकार जो है ये विष्णु शर्मा जी है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं, सातवां प्रश्न है कि आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ पे अवस्थित है? तो ये पटना में अवस्थित है। आर्यभट्ट जो यूनिवर्सिटी है, नॉलेज आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी, ये पटना में अवस्थित है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, वैशाली जिले का मुख्यालय है। तो वैशाली जिले का मुख्यालय जो है ये हाजीपुर में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि हाजीपुर वैशाली जिले का मुख्यालय है। उसके बाद नौवां प्रश्न है कि येस बैंक मतलब किस प्रकार का बैंक है? तो येस बैंक जो है एक निजी बैंक है, मतलब प्राइवेट बैंक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए ये किसी स्टूडेंट्स ने कॉर्पोरेटिव लगाया है, कोऑपरेटिव तो ये नहीं है, ये प्राइवेट बैंक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। दसवां क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय एक प्रसिद्ध क्या थे? तो ये समाज सुधारक थे, तो जिसको हम रिफॉर्मर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका, ये बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, समाज सुधारक। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो ये अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना हुई है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे आप देख सकते हैं बारह नंबर प्रश्न, भूदान आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो भूदान भूदान आंदोलन के जो प्रणेता थे वो आचार्य विनोबा जी थे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट जो है कहाँ पे है? तो ये आपका न्यू दिल्ली में है, नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर प्रश्न है, बिहार के राज्यपाल, तो वर्तमान में बिहार के राज्यपाल फागू चौहान जी है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह नंबर प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को प्रत्येक वर्ष में, प्रति वर्ष जो है पाँच जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है कि यहाँ पे दिया गया है fourteen major Indian banks were nationalised in, तो ये जो है कितने ईस्वी में नेशनलाइज्ड किया गया था, मतलब कहता है कि कितने ईस्वी में चौदह प्रमुख भारतीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, the capital of Arunachal Pradesh, तो अरुणाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो ईटानगर है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अठारह नंबर प्रश्न है कि पारसियों का धर्म ग्रंथ क्या है? तो पारसियों की जो धर्म ग्रंथ है ये यहाँ पे देख सकते हैं जेंद अवेस्टा, तो ये पारसियों का जो है धर्म ग्रंथ है। बी या सी इसका गलत आंसर है, केवल डी ही इसका सही आंसर होगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, the theory of relativity was propounded by, मतलब जो सापेक्षिक सापेक्षिकता का सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया? तो ये आइंस्टाइन ने किया था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आइंस्टीन। फिर यहाँ पे बी है कि रणजी ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो जो घरेलू क्रिकेट होते हैं उससे उनका संबंध है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्रिकेट से। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि national anthem of India was written by, आप सभी को पता होगा भारत का जो राष्ट्रीय गाना है वो जनगणमन है, जो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचा गया है, लिखा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बाईस नंबर प्रश्न है, क्रांति का संबंध जो है दूध के उत्पादन से है, मतलब किस क्रांति का संबंध दूध के उत्पादन से है? तो उजली क्रांति का। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है, रोहित शर्मा एक खिलाड़ी हैं, तो ये एक क्रिकेट के खिलाड़ी हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, लोकसभा का कार्यकाल, तो लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। छब पच्चीस नंबर प्रश्न है, जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं डेमोग्राफी, जिसको जना जनांकिकी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न जो है, आर्य समाज के संस्थापक, तो ये राजा राम मोहन राय के द्वारा आर्य समाज का स्थापना किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आगे सत्ताईस नंबर प्रश्न है, Jayaprakash Narayan was associated with, तो ये जो है कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। योगा दिवस, मतलब विश्व योगा दिवस जो है ये इक्कीस जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उनतीस का प्रश्न है कि लौह पुरुष के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, जो भारत के प्रथम गृह मंत्री रह चुके हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, Sardar Vallabh Bhai Patel, option number D. तीस है कि यहाँ पे एक लोकतांत्रिक देश नहीं है, तो चाइना जो है जिसे आप चीन कहते हैं, तो ये एक लोकतांत्रिक देश नहीं है। बाकी जो भी आप देख रहे हैं इन सभी में जो है लोकतंत्र की मतलब लोकतांत्रिक देश है ये सभी। इकतीस नंबर प्रश्न है, एडम स्मिथ जो है ये इकोनॉमिक्स अर्थात अर्थशास्त्र के जनक जो है एडम एडम स्मिथ है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न है, भारत में सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक है, the biggest commercial bank in India is, तो ये आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अर्थात भारतीय स्टेट बैंक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तैंतीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, the financial capital of India मतलब भारत की जो वित्तीय राजधानी है ये आपका मुंबई है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, Yamini Krishnamurthy is a famous, तो ये एक फेमस डांसर है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यामिनी कृष्णमूर्ति एक प्रसिद्ध नर्तकी हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। पैंतीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, the Patna University was founded in the year, मतलब पटना यूनिवर्सिटी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये 1917 ईस्वी में हुई थी, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, the constitution of India is divided into, मतलब भारत के संविधान को कितने भागों में बांटा गया है? तो 22 भागों में बांटा गया, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि राज्यसभा के कितने सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किए जा सकते हैं? तो 12 सदस्य, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह सदस्य जो है ये राज्यसभा के कितने सदस्य, तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा जो है राज्यसभा के बारह सदस्य नामित किए जा सकते हैं, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, भारत ने वर्ष कितने में वैश्वीकरण प्रक्रिया में प्रवेश किया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है भारत ने वैश्वीकरण जिसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं उसमें एंटर किया। फिर यहाँ पे उनचालीस नंबर प्रश्न है कि भारत सरकार द्वारा मतलब किस वर्ष में संपूर्ण स्वच्छता अभियान प्रारंभ किया गया? तो 2014 में, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। जब मोदी की सरकार आई थी, मतलब बीजेपी की सरकार, तो उसी में 2014 ईस्वी में जो है संपूर्ण स्वच्छता अभियान जो है प्रारंभ किया गया। फिर यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न है, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो अभी जो है वर्तमान समय में 545 है, 543 तो होते ही है और दो जो है राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि एक्जिमा किससे संबंधित एक बीमारी है? तो ये स्किन से, एक्जिमा एक्जिमा जिसको आप खास खुजली हिंदी में कहते हैं, तो ये जो है त्वचा से संबंधित एक बीमारी है। बयालीस नंबर प्रश्न आप देख सकते हैं, भास्कर एक भारतीय क्या थे? तो गणितज्ञ थे, बहुत ही बड़े गणितज्ञ थे। भास्कर एक भारतीय गणितज्ञ थे, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। माउंट आबू राजस्थान में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
पानीपत की तीसरी लड़ाई जो है ये सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ी गई। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि सर्वाधिक प्राचीन वेद जो है ये आपका ऋग्वेद है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है उपभोक्ता उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कितने ईस्वी में पारित हुआ? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है ये उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पारित हुआ। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, भारत में शिक्षा का अधिकार जो है एक मौलिक अधिकार है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये फंडामेंटल राइट्स है। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, पवित्र गाय कहाँ की राष्ट्रीय पशु है, मतलब किस देश की? तो ये जो है नेपाल की राष्ट्रीय पशु है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचास नंबर प्रश्न है, मोबाइल कंपनी नोकिया किस देश की है? तो मोबाइल कंपनी नोकिया जो है ये आपका फिनलैंड की है। स्वीडन बिल्कुल गलत होगा, फिनलैंड की है, फिनलैंड की बहुराष्ट्रीय ये जो है नोकिया कंपनी है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और लास्ट में जो पचास नंबर प्रश्न देख रहे हैं तो इसका आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। इससे पहले मैं आपको बता दूँ जो दूसरा पार्ट आएगा इक्यावन से लेकर सौ तक का, जो आपका जनरल साइंस से है, तो उसका वीडियो आपको जिस चैनल पे मिलेगा उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप उस पर क्लिक करके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही जो आंसर की का दूसरा पार्ट अपलोड की जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो यहाँ पे दिया गया I C I C T stands for, I C T का अर्थ जो होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नए पार्ट के सॉल्यूशन के साथ, तब तक लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thank you so much.